हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि हम OPTION TRADING में VWAP से PROFIT कैसे बना सकते हैं, यानी हम OPTION TRADING में VWAP का कैसे इस्तेमाल करेंगे उसके बारे में हम इस वीडियो में डिटेल से बात करने जा रहे हैं। तो चलिए सीखते हैं how to use VWAP in options trading. तो यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए और ये जो चार्ट आपको देखने को मिल रहा है ये आपका बैंक निफ्टी का फाइव मिनट टाइम फ्रेम वाला चार्ट है। तो इलेवेंथ ऑफ नवंबर की अगर हम बात करें तो देखिए प्राइस आपका जबरदस्त गैप अप ओपन हुआ है और ये जो ओपन हुआ है आपका कहाँ पे ओपन हुआ है, 42,200 के करीब ओपन हुआ है और 42,220 का हाई टच किया है ये। अब अगर हमें यहाँ पे ट्रेड करना है तो हमारे पास दो स्ट्राइक प्राइस बनता है। स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन आपको हमेशा इन द मनी करना है। अगर यहाँ से हमें लगता है कि प्राइस नीचे आएगा तो हमारे पास 42,300 का पुट ऑप्शंस रहता है जिसमें हम ट्रेड कर सकते हैं। अगर हमें लगता है यहाँ से प्राइस ऊपर जाएगा तो हम स्लाइटली इन द मनी है 42,200 के कॉल ऑप्शंस में ट्रेड करेंगे। तो यानी इन्हीं दो हाँ ऑप्शंस में हम ट्रेड कर सकते हैं। आइदर हम बाई साइड की तरफ जा सकते हैं या फिर हम सेल साइड की तरफ जा सकते हैं। तो स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन आपको स्लाइटली इन द मनी हमेशा प्रेफर करना, यानी आपको हमेशा आईटीएम करना, जैसे कि यहाँ पे हमने किया है। ये ज़्यादा कोई डिफिकल्ट नहीं है, जो भी nearest in the money call options या पुट ऑप्शंस बनता वो हमने सिलेक्ट कर लिया। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, दोनों स्ट्राइक प्राइस के चार्ट को ओपन करेंगे। तो सबसे पहले हम 42,300 के पुट ऑप्शंस के चार्ट को ओपन करना प्रेफर करेंगे। तो यहाँ पे हम आगे देख सकते हैं सेवनटीन्थ ऑफ नवंबर एक्सपायरी वाला 42,300 के पुट ऑप्शंस के चार्ट को ओपन किया है और टाइम फ्रेम है 5 मिनट वाला। अब यहाँ पे हमें क्या इस्तेमाल करना है, अब यहाँ पे हमें VWAP का इस्तेमाल करना है। यानी जब हम स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन कर लेंगे तब हमें VWAP का इस्तेमाल करना, और ये जो व्हाइट लाइन दिख रहा है यही हमारा VWAP वाला लाइन है। अब हमें यहाँ पे क्या देखना है, ये जो VWAP है वो सबसे पहले हमें चेक करना है कि VWAP आपका रेसिस्टेंस के रूप में काम कर रहा है या फिर सपोर्ट के रूप में काम कर रहा है। सबसे पहला काम हमें यही आइडेंटिफाई कर रहा है कि VWAP सपोर्ट के रूप में काम कर रहा है या फिर रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा है। इसी दोनों के बीच में काम करता हुआ दिखेगा। अगर बाई चांस ये आपका VWAP का लाइन हुआ, प्राइस इसके ऊपर भी जा रहा नीचे भी आ रहा, इस तरीके से अगर मूव कर रहा, मतलब ना ही ये आपका रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा ना ही सपोर्ट के रूप में काम कर रहा, उस सिचुएशन में क्या करना, हमें ट्रेडिंग अवॉइड करने की जरूरत है, हमें ट्रेड नहीं लेना है। यानी जब VWAP आइदर एकदम क्लियर कट रेजिस्टेंस के रूप में काम करेगा या फिर सपोर्ट के रूप में काम करेगा तभी हम ट्रेड लेंगे, अदरवाइज तीसरे कंडीशंस में हम ट्रेड नहीं लेंगे। सबसे पहले आपको ये बात ध्यान में रखने की जरूरत है, या फिर ये कंडीशंस मान के आप चल सकते हैं। अब यहाँ पे हम चार्ट पे आ जाते हैं।
इनिशियल में देखिए थोड़ा सा हर्डल लगा था क्रॉस करने में एक दो कैंडल, अब जैसे ही इसको क्रॉस करके ऊपर निकला है, यहाँ पे जो VWAP है वो आपका एक क्लियर कट किसके रूप में काम करता हुआ दिख रहा है, सपोर्ट के रूप में काम करता हुआ दिख रहा है। उसके बाद यहाँ पे हम कंफर्मेशन के लिए वेट करेंगे, हमने एक दो कैंडल वेट किया, उसके बाद हम क्या करेंगे, इस कैंडल के करीब यानी तीसरा कैंडल लगभग 425 के करीब हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे 425 के करीब हम बाई साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। अब यहाँ पे अगर हम एसएल की बात करें तो जो भी लोएस्ट पॉइंट बन रहा है इसका लोएस्ट पॉइंट सबसे लो है, यानी 390 का यहाँ पे हम एसएल रखेंगे, यानी हमारा जो एसएल रहेगा वो लगभग 390 करीब हमारा एसएल रहेगा। और टारगेट प्राइस की अगर हम बात करें तो यहाँ पे लगभग हम 500 तक के टारगेट प्राइस के लिए आसानी से जा सकते हैं। तो यहाँ पे अगर हम रिस्क रिवॉर्ड अपना चेक करें तो टारगेट प्राइस जो मेरा बन रहा है लगभग 75 पॉइंट का बन रहा है, और एसएल की अगर हम बात करें तो एसएल लगभग बन रहा है 25 पॉइंट इधर और 10 पॉइंट इधर, 35 पॉइंट का। यानी मार्केट यहाँ पे काफी हद तक हमारे फेवर में है, रिस्क रिवॉर्ड भी हमारे फेवर में मूव करता हुआ दिख रहा है। उसके बाद देखिए प्राइस आपका ऑल द वे ऊपर साइड की तरफ गया और हमेशा से ये जो आपका VWAP है वो सपोर्ट के रूप में ही काम करता हुआ दिखा है, कभी भी आपका रेजिस्टेंस के रूप में काम नहीं किया है। और ऑल द वे ऊपर गया और 500 जो हमारा लेवल था उसको टच कर दिया, 508 का हाई टच किया, यानी एनी how यहाँ पे ऑप्शन से 70 पॉइंट का प्रॉफिट हम बना सकते हैं। तो यहाँ पे हमें ज़्यादा कुछ अलग चार्ट देखने की भी जरूरत नहीं है, सिर्फ हम जो स्ट्राइक प्राइस सिलेक्शन किए उसका चार्ट देख रहे हैं और उसमें हम VWAP का इस्तेमाल करते हुए हम ट्रेड कर लिए। ये तो हो गया वन साइड वाला ट्रेड। अब हमने दूसरा स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन भी किया था, वो कौन सा था, 42,200 के कॉल ऑप्शंस को भी हमने सेलेक्ट किया था। इसमें भी हम ट्रेड कर सकते थे क्योंकि हमें मार्केट का डायरेक्शन नहीं पता है कि कहाँ जाएगा नहीं जाएगा, तो इसलिए हम दोनों स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन करेंगे और दोनों के चार्ट को ओपन करके हम ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी फाइंड करेंगे। अब अगर हम यहाँ पे देखें तो पहला दो तीन कैंडल ही हमें क्या दिखा दिया कि यहाँ पे जो हमारे लिए VWAP काम कर रहा है वो क्लियर कट रेसिस्टेंस के रूप में काम करता हुआ दिखा। यानी जब हमने 42,300 के पुट ऑप्शंस को लिया तो VWAP सपोर्ट के रूप में काम कर रहा था, और वहीं जब हम 42,200 के कॉल ऑप्शंस पे आए तो VWAP रेजिस्टेंस के रूप में काम करता हुआ दिख रहा है। जब हमने देखा कि दो तीन कैंडल रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा है तो हम VWAP के आसपास ही यानी लगभग हम 290 के आसपास ही हम क्या करेंगे, सेल साइड की तरफ ट्रेड इनिशिएट करेंगे। अगर आप सेल कर सकते हो तो, अगर आप सेल नहीं कर सकते तो कोई दिक्कत नहीं, हमारे सामने दूसरा ऑप्शंस भी है, आप वहां पे ऑप्शंस बाइंग कर सकते हो। 290 के करीब यहाँ पे हम सेल करेंगे और इसका जो हाईएस्ट पॉइंट रहा आपका 313 के करीब, हमारे लिए एसएल बन जाएगा 313 हमारे लिए एसएल के रूप में काम करेगा। टारगेट प्राइस की अगर हम बात करें तो 250 हमारा clear cut first target price होगा और उसके बाद अगर हम टारगेट टू की बात करें तो 200 हमारा दूसरा टारगेट प्राइस होगा। अगर हम पहले टारगेट प्राइस की भी बात करें तो लगभग मेरा जो एसएल बन रहा है वो 25 पॉइंट से कम का 23 पॉइंट का बन रहा है और टारगेट प्राइस की अगर हम बात करें तो लगभग हमारा 40 पॉइंट का टारगेट प्राइस बन रहा है। तो पहले टारगेट से भी अगर हम कंक्लूड करें तो रिस्क रिवॉर्ड हमारे फेवर में मूव करता हुआ दिख रहा है, इन रिस्क रिवॉर्ड हमारे फेवर में ही है। तो यहाँ पे हम आसानी से ट्रेड ले सकते हैं। प्राइस आपका ऑल द वे नीचे साइड की तरफ आया है और यहाँ पे जो आपका लो टच किया है 222 का लो टच किया, यानी एनी how यहाँ पे हम 40 टू 50 पॉइंट का प्रॉफिट हम आसानी से ऑप्शंस ट्रेडिंग में बना सकते हैं, वो भी सेल साइड की तरफ जाके। सेल करने में थोड़ा सा ज़्यादा फंडिंग की जरूरत होती है, उतना ज़्यादा भी फंडिंग की जरूरत नहीं होती है, फिर भी आप ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। तो इस तरीके से हम कॉल ऑप्शंस और पुट ऑप्शंस दोनों तरफ से हम प्रॉफिट बना रहे हैं। जो भी आपको सही लगता है, जहां पे भी आप ट्रेड करना चाहते हैं वहां पे ट्रेड कर सकते हैं। और हमने क्या देखा, स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन किया और स्ट्राइक प्राइस के चार्ट को देखते हुए हमने ये ट्रेड लिया। लेकिन यहाँ पे आपको एक और चीज़ करना है कि आपका जो बैंक निफ्टी का चार्ट है टाइम टू टाइम आपको उसको भी देखना है। अगर ये आपका एक पर्टिकुलर रेंज में चला जाता है, यानी एक पर्टिकुलर फिक्स रेंज में चला जाता है, तो यहाँ पे अगर हम ऑप्शंस बाइंग करते हैं तो ऑप्शंस बाइंग से हमें नुकसान उठाना पड़ सकता है, क्योंकि प्रीमियम डीके काफ़ी ज़्यादा होता है। तो इसलिए हमें देखना है कि ये एटलीस्ट रेंज बाउंड मूव ना हो। और देखिए ये ज़्यादा रेंज नहीं पकड़ा, सबसे पहले ये डाउन ट्रेंड लिया, फिर आपका ये अप ट्रेंड पकड़ा है। तो अप ट्रेंड आया है तो यहाँ पे कुछ हमें अपॉर्चुनिटी मिला है या नहीं मिला वो भी यहाँ पे हम देख लेते हैं। हम अगर 42,200 के कॉल ऑप्शंस की ही बात करें तो उसके बाद देखिए सेकेंड हाफ में ये क्या किया, फिर से यहाँ से अपसाइड मूव पकड़ा है। अब जैसे इसको ब्रेक करके ऊपर निकला, ये रेजिस्टेंस किसमें कन्वर्ट हो गया, सपोर्ट में कन्वर्ट हो गया। लेकिन हमें यहाँ पे कंफर्मेशन के लिए वेट करना पड़ेगा कि मार्केट इस सपोर्ट लेवल को क्या करे, रिस्पेक्ट करे, तभी हम ट्रेड लेंगे। तो देखिए अगला लगभग 3 4 5 कैंडल इसको रिस्पेक्ट किया, इसको सपोर्ट के रूप में ट्रेड किया। तो हम क्या करेंगे, इस लेवल के आसपास, यानी इस कैंडल के आसपास, या फिर आप रेड कैंडल पे एंट्री ले लो, यहीं पे 285 के आसपास हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे बाई करने की कोशिश करेंगे। टारगेट प्राइस की अगर हम बात करें, जहां पे हमने एसएल रखा था यानी 315, ये हमारा टारगेट प्राइस रहेगा। और यहाँ पे अगर हम एसएल की बात करें तो इस कैंडल का जो भी लोएस्ट पॉइंट बना है लगभग आपका 265 के करीब बना है, यानी यहाँ पे हमारा एसएल रहेगा 265 के करीब। तो यहाँ पे अब हमें रिस्क और रिवॉर्ड चेक करना है। तो हमारा यहाँ पे जो एसएल बनवा लगभग 20 पॉइंट का एसएल बनवा। टारगेट की अगर हम बात करें टारगेट जो हमारा बनता हुआ दिख रहा है थर्टी पॉइंट के करीब टारगेट बनता हुआ दिख रहा है, यानी यहाँ पे भी रिस्क रिवॉर्ड काफी हद तक हमारे फेवर में ही मूव कर रहा है अगर हम फर्स्ट टारगेट प्राइस की भी बात करें तो। तो यहाँ पे देखिए प्राइस आपका ऊपर गया और all the way target price को इसने आसानी से हिट किया। इनफैक्ट आपका और ऊपर साइड की तरफ गया है, यानी यहाँ पे ये 400 के लेवल को भी टच किया। तो उस हम छोड़ देते हैं जो हमारा फर्स्ट टारगेट प्राइस था 315, और इसके बाद हम 350 के टारगेट प्राइस के लिए जा सकते हैं, जहाँ से हमें आसानी से प्रॉफिट मिलता हुआ दिख जाता है। तो इस तरीके से नीचे में भी लगभग हम 50 पॉइंट का प्रॉफिट बनाए सेल करके, और वापस से बाई करके भी लगभग हम 40 टू 50 पॉइंट का प्रॉफिट हम बना सकते थे। इनफैक्ट 30 पॉइंट अगर हम पहले टारगेट प्राइस की बात करें तो अच्छा खासा प्रॉफिट हमें यहाँ पे मिलता हुआ दिख रहा है और हमें क्लियर कट डायरेक्शन मार्केट दे रहा। अगर हमें मार्केट क्लियर कट डायरेक्शन दे रहा है तो हम ट्रेड इनिशिएट करेंगे। अब यहाँ पे हम निफ्टी पे आ जाते हैं। निफ्टी के फाइव मिनट के चार्ट को अगर हम देखें तो ये आपका ओपन हुआ है 18,300 के करीब। तो यहाँ पे हम एट द मनी के आसपास ही जाना चाहेंगे क्योंकि यही आपका मेक और ब्रेक लेवल है। यानी यहाँ पे हम 18,300 के कॉल ऑप्शंस और 18,300 के पुट ऑप्शंस के स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन करते हैं। अब हम दोनों के चार्ट को ओपन करते हैं, देखते हैं कि वहाँ पे कुछ क्लियर कट डायरेक्शन मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। सबसे पहले 18,300 के कॉल ऑप्शंस को देखते हैं। तो यहाँ पे पहला दो कैंडल अगर हम देखें तो ये काफ़ी हद तक क्लियर नहीं है, लेकिन काफ़ी हद तक क्या काम किया है, यहाँ पे जो VWAP है वो आपका सपोर्ट के रूप में ही काम किया है। यानी यहाँ पे अगर हम VWAP की बात करें तो ये आपका सपोर्ट के रूप में ही काम किया, लेकिन हमें एंट्री का मौका कहाँ पे दिया, इसके आसपास हमारा यहाँ पे अगर करते हैं तो एसएल हमारा लंबा बनेगा, तो यहाँ पे हमें कंफर्मेशन के लिए भी वेट करना है। सिर्फ एक बार ब्रेक करने से नहीं काम चलेगा, रिस्पेक्ट भी करना चाहिए सपोर्ट लेवल को। तो यहाँ पे हमने क्या देखा है कि सपोर्ट लेवल को इसने रिस्पेक्ट भी किया है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे आपको मैं क्लियर बता देता हूँ, चार्ट को थोड़ा सा जूम कर देते हैं, विजिबिलिटी सही होगा। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो इतने सारे फॉर्म होने के बाद इस कैंडल के आसपास यानी हम 120 के आसपास हम बाई साइड की तरफ ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। यानी यहाँ पे जो हम बाई करेंगे वो आपका 125 से लेके 130 के बीच में हम कहीं पे भी बाई कर सकते हैं। अगर हम एसएल की बात करें तो एसएल जो रखना होगा इस कैंडल का जो लोएस्ट पॉइंट बना है 120 के करीब, हमारा एसएल जो रहेगा वो 120 करीब होगा। और अगर हम टारगेट प्राइस की बात करें तो हम जो पहला टारगेट प्राइस रखेंगे वो लगभग इस लेवल के आसपास जो हमारा हाईएस्ट पॉइंट था 140 या फिर 150 करीब रख सकते हैं, यानी 150 के करीब हम अपना पहला टारगेट प्राइस रखेंगे। तो अगर हम 130 से भी कंक्लूड करते हैं तो एस एल टेन पॉइंट का बन रहा है और टारगेट प्राइस यहाँ पे हमारा एनी how 20 पॉइंट का बन रहा है। तो हमें प्रॉफिट छोटा सा मिल रहा है लेकिन रिस्क रिवार्ड हमारे फेवर में है। लेकिन क्या हुआ, प्राइस नीचे आया और हमारा एसएल यहाँ पे हिट हो गया। तो अगर हमारा एसएल हिट हुआ तो हमें छोटा सा नुकसान हो रहा है सिर्फ 10 पॉइंट का।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा एसएल हमेशा से ही कम है, चाहे बैंक निफ्टी की आप उठा देख लो या फिर निफ्टी की उठा लो देख लो। यानी अगर आपको नुकसान भी यहाँ पे होता है तो काफ़ी छोटा सा नुकसान होगा। यानी यहाँ पे आप कॉन्सेप्ट समझिए कि रिस्क हम यहाँ पे काफ़ी हद तक मिनिमाइज करें। बहुत सारे लोग जो ऑप्शंस बाइंग करते हैं वहाँ पे एसएल रख लेते हैं 50 पॉइंट का, 70 पॉइंट का, इनफैक्ट 100 100 पॉइंट का एसएल रख लेते हैं। इतने बड़े एसएल के साथ आपको इंट्राडे में नहीं ट्रेड करना। जैसे इतना बड़ा एसएल बनता है तो आपको सिंपल सा काम करना है कि ट्रेडिंग अवॉइड करना है, छोटे एसएल के साथ जाना है। जैसे अगर हमारा यहाँ पे एसएल छोटा सा हिट भी हुआ तो ज़्यादा कोई फर्क नहीं पड़ा। अब हम यहाँ पे दूसरे साइड देखते हैं। अब हमें सेम स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन किया था 18,300 के पुट को। यहाँ पे अगर हम देखें तो स्टार्टिंग से ही जो हमारा VWAP था वो क्या काम कर रहा था, वो रेसिस्टेंस के रूप में काम करता हुआ दिख रहा था। यहाँ पे हम वेट करेंगे, रेजिस्टेंस को रिस्पेक्ट करना चाहिए। देख सकते हैं इसके नीचे ही ट्रेड करा, यहाँ पे हम कुछ नहीं करेंगे। इसके बाद देखिए यहाँ पे ये वापस से इसको रिस्पेक्ट किया एज ए रेसिस्टेंस। तो उसके बाद जैसे प्राइस आपका नीचे आने लग गया इस कैंडल के आसपास लगभग 102 के करीब, यहाँ पे हम क्या करेंगे, सेल साइड की तरफ ट्रेड इनिशिएट करेंगे। यहाँ पे अगर हम एसएल की बात करें तो इसका जो भी हाईएस्ट पॉइंट बनेगा लगभग 106 या फिर 110 ले सकते हैं, जो भी एसएल बन रहा है 106 हमारे लिए एसएल के रूप में काम करेगा। टारगेट प्राइस की अगर हम बात करें तो इसका जो भी लोएस्ट पॉइंट बना है लगभग 90 करीब, टारगेट हमारा होगा 90 करीब। यहाँ पे भी हमारे टारगेट छोटा सा है लेकिन एसएल उससे भी काफ़ी छोटा सा, यानी अगर हम टारगेट की बात करें तो टारगेट हमारा कितना बन रहा है, 12 पॉइंट का टारगेट बन रहा है, एसएल बन रहा है हमारा सिर्फ 4 पॉइंट का। तो रिस्क रिवॉर्ड यहाँ भी काफ़ी हद तक हमारे फेवर में ही मूव करता हुआ दिख रहा है। ऑल द वे प्राइस नीचे आया और देख सकते हैं 90 के लेवल को इसने फाइनली हिट कर दिया, यानी यहाँ से भी मुझे 12 पॉइंट का प्रॉफिट आसानी से मिलता हुआ दिख रहा है। तो यहाँ पे आपको अमाउंट ऑफ प्रॉफिट पे नहीं जाना, आपको सिचुएशन को समझने की जरूरत है। और अगर आप आज निफ्टी के मूव को देखो तो निफ्टी भी आज आपका पूरा का पूरा एक रेंज में मूव करता हुआ दिखा, ज़्यादा कोई अपसाइड या डाउनसाइड मूव नहीं दिखाया है। आपका 18,300 करीब ओपन हुआ है और अभी भी आपका 350 करीब मूव करा है, यानी लगभग आपका 70 पॉइंट के रेंज में ही मूव किया, जहां पे हमें ज़्यादा अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रहा है किसी भी तरफ ट्रेड लेने का। और इसके बावजूद भी यहाँ पे अगर हम OPTION TRADING से प्रॉफिट बना रहे हैं तो वो बहुत बड़ी बात हो जाती है। तो इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, OPTION TRADING में VWAP का इस्तेमाल करते हुए यहाँ पे हम ट्रेडिंग इनिशिएट कर सकते हैं। सो उम्मीद करते हैं ये सिंपल सा कॉन्सेप्ट है कि OPTION TRADING में हम VWAP को यूज करके कैसे प्रॉफिट बना सकते हैं, वो आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको फ्यूचर ऑप्शंस के बारे में और डिटेल से स्टडी करना तो हमने इसके लिए कोर्स भी डिजाइन किया, उसके लिए आपको हमारा मोबाइल ऐप Equity2Commodity को प्ले स्टोर से डाउनलोड करना होगा और उसको डाउनलोड करने के बाद आपको फ्यूचर ऑप्शंस का कोर्स मिल जाएगा, जहां पे आपको बेसिक से लेके एडवांस लेवल तक सारा कुछ बताया गया। और हमने इस तरीके से बताया कि आप एज ए इंडिपेंडेंट ट्रेडर काम कर सकते हैं, फ्यूचर ऑप्शंस में ट्रेडिंग डिसीजंस आप खुद से ले सकते हैं और आप चाहो तो स्टॉक मार्केट में कैरियर भी बना सकते हो उस कोर्स को देखने के बाद। तो आप कोर्स को एक बार जरूर देखिए, हमारा मोबाइल ऐप डाउनलोड करके पसंद आता है तो आप इनरोल कर सकते हैं, नहीं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद आया। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।